दोस्तों किसी भी computer के hard disk पे partition कैसे create करते हैं यानि की अलग-अलग drive जैसे की D, E या फिल F drive कैसे बनाते हैं ये मैं आपको और रड़ी पिछले वीडियो में बता चुका हूँ अगर आपको जानना है कि अपने computer के hard disk पे कैसे partition create करते हैं यानि की अलग-अलग drive कैसे बनाते हैं तो आप वीडियो जाकर देख सकते हैं और वो वीडियो देखने के बाद से आप अपने computer के hard disk पे बहुत ही आसानी से partition create कर पाएंगे यानि की अलग-अलग drive आप बना पाएंगे दोस्तों उस वीडियो का link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा इस वीडियो में दोस्तों आपको मैं बताने वाला हूँ अगर आपके computer में पहले से partition हो रखा है यानि की आपके computer में पहले से अलग-अलग drive जैसे की C, D, E या फिर F drive है आप किसी भी वह से अपने किसी एक drive को delete करना चाहते हैं और आपने जिस drive को delete किया है उस deleted drive space को दूसरे drive के साथ merge करना चाहते हैं तो उसको आप कैसे करेंगे और मैं यकिन के साथ कर सकता हूँ कि ये वीडियो देखने के वाद से आप बहुत ही असानी से अपने computer के किसी भी drive को delete कर पाएंगे और फिस फिर उस deleted drive space को दूसरे drive के साथ आप merge कर पाएंगे इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लाज तक जरूर देखिए और अगर ये वीडियो आपको पसंद आ है आप इसको like करना, share करना अगर आप मेरे चैनल पे पहली बरा हैं, चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर देना और साथ में bell icon को प्रेस करके और पर सेट कर देना ताकि मेरे हर नए आने वाले वीडियो का notification आपको आसानी से मिल जाए नमस्कारत आप दोस्तों, मेरे नाम इंतखाब और आप देख रहे हैं टेकनिकल ग्राम तो आईए दोस्तों आज कुछ नहा सिखते हैं तो दोस्तों अपने laptop या फिर अपने PC के किसी भी drive को delete करने के लिए सबसे पहले आपको उस drive में आपका जो भी data है उसका backup किसी दूसरे drive में या फिर external drive में ले ले लेना है तो left side में आपको दिखेगा disk PC यह आपको desktop पे भी दिख जाता है वहां से भी आप कर सकते हैं आपको यहां disk PC पे right mouse क्लिक करना है यहां पे आपको दूसरा option दिखेगा manage का आपको यहां manage पे क्लिक करना है यहां पे computer management का page open होगा यहां पे दोस्तों computer management के page पे आपको एक option दिखेगा storage का उसके अंदर आपको दिखेगा disk management हो सकता है जब आप पहली बार open करें तो direct आपको यहां पे disk management ना दिखे आपको कुछ इस तरह से दिखे तो आपको यहां storage के आगर जो तीर का निशान दिया है इस पे click करना है यह expand हो जाएगा फिर आपको यहां पे disk management दिखेगा आपको यहां पे disk management पे click करना है फिर आपके computer में जितने भी disk होंगे चाया वो primary हो या फिर secondary हो उसका पूरा list यहां पे आपको दिखाएगा मेरे computer में तीन drive है C है, E है और F है तो मुझे अपने computer से F drive को delete करना है आपके case में D भी हो सकता है या फिर E भी हो सकता है आपको जिस भी drive को delete करना है उस drive पे आपको right mouse click करना है यहां पे आपको option दिखेगा delete volume का आपको यहां delete volume पे click करना है अब यहां पे यह बोल रहा है कि delete करने से पहले उस drive में आपका जो भी data है उसका आप backup ले लो otherwise वो पूरा data यहां से erase हो जाएगा फिर आपको नहीं मिले डिलीट तो हो गया दोस्तों लेकिन अभी वो जितना भी उस drive का size था वो useless है आप अभी उसका इस्तमाल नहीं कर सकते हैं तो अब आपको क्या करना है कि जो भी size था उसको दूसरे drive में आपको merge कर देना है जैसे यहां पे देखिए मैंने F drive को delete किया जिसका size 181 something GB और उसके पहले यहां पर देखिए E drive है जिसका size 186 something GB तो अब मैं क्या करूंगा कि जो drive मैं delete किया हूं उसको merge कर दूंगा E में तो अब इसका size 186 plus 181 हो जाएगा और यह पूरा drive एक अलग drive यहां पर E drive का पूरा इतना size हो जाएगा तो merge करने के लिए आपको क्या करना है जिस भी drive मे आपको merge करना है जो आपने delete किया है जैसा अगर आपको D में करना है या फिर E में करना है उस पे अब आपको right mouse click करना है और वहां पे आपको एक option दीखेगा extend volume का आपको यह extend volume पे click करना है यह wizard open होगा आपको यहां पे next पे click करना है यहां पे वो पूरा size दिखाएगा और size दोस्तों कभी भी MB में दिखाता है यहां पर देखिए total size यहां पर दिखा रहा है 3769 इतना GB और यहां पर maximum available space 186000 यह सब MB में दिखाता है आपको यहां पर simple क्या करना है next पर करना है और यहां finish पर क्लिक करना है जैसे आप finish पर क्लिक करेंगे अब यहां पर देखिए जो drive मैंन 6068 GB यहां पर space हो गया इसका पहले यहां पर F drive सा जो कि अब यह delete हो गया तो ऐसे बहुत ही आसानी से आप अपने computer में किसी भी drive को delete कर सकते हैं यह दोस्तों भूजर यह आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो आप इसको like करें इस वीडियो को जयाना है जयाना श॥े करें अगर यह वीडियो आप Facebook पर पे इसको like और share करें ऐगर YouTube कर देख चैनल को ज़रूर करिए और साथ में बेल आइकन को भी दबाईए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए